Tirupati मंदिर प्रसाद मामला थम नहीं रहा है। एमपी के सिवनी पहुँचे द्वारका शारदा पीठ के जगत गुरु शंकराचार्य स्वामी सदानंद सरस्वती महाराज ने कहा कि Tirupati बालाजी मंदिर के प्रसाद के बारे में जो जानकारी मिल रही है उसे सुनकर बहुत कष्ट हुआ है। हमारी धार्मिक व्यवस्था में मिलावट करना, घी के लड्डू में मिलावट करना, यह अपराध कैसे हुआ और कितने दिन तक होते रहा, वहां के संचालक ने क्यों ध्यान नहीं दिया, इन सब बातों पर बहुत विचार करने की आवश्यकता है। साथ ही उन्होंने क्या कुछ कहा है सुनवाते हैं आपको।
शासन को इस विषय पर विचार करना चाहिए। जो हमारे हिंदुओं के धार्मिक स्थान हैं, धर्म के केंद्र, ये हिंदू के मुख्य बिंदु हैं, मुख्य केंद्र हैं, श्रद्धा के केंद्र हैं। मूल बात यह है कि अगर बाला Tirupati जी मंदिर का संचालन किसी महात्मा के पास होता, धर्माचार्य के पास होता, आचार्य के पास होता, परंपरा वाले आचार्य के पास होता, संप्रदायाचार्य के पास होता, तो ये गलती कभी नहीं हो सकती थी।